एक और सुपर सिंपल क्वेश्चन सॉल्व करते हैं इस tutorial में। The angle of elevation of the top of a tower. तो हमारे पास एक टावर है, ठीक है, और angle of elevation, angle of elevation का मतलब ये है कि हम नीचे से ऊपर वाली साइड किसी चीज़ को देख रहे हैं of the top of the tower. तो हमने इसके टॉप को देखना है नीचे से, और नीचे किस पॉइंट से उसके बारे में बात करते हैं। From a point on the ground, और ये जो ग्राउंड है इस ग्राउंड पे कहीं पे ये पॉइंट है जहाँ से ये angle of elevation हमें गिवन है, which is 30 metres away from the foot. तो आप यूँ समझ लो कि यहाँ से हम इसके टॉप को देख रहे हैं, और ये जो पॉइंट है ये इस टावर, ये जो टावर है, ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि आप टावर की शेप का बनाओ, सिर्फ एक लाइन ड्रॉ करो और वही आपका टावर हो जाएगा। तो ये ए बी अगर मेरा टावर है तो ये सी पॉइंट जो है वो इसके फुट से 30 मीटर्स दूर है, ठीक है, 30 metres away from the foot of the tower. तो ये 30 मीटर्स अवे हो गया, और एंगल कितना बनाता है ये 30 डिग्री, ठीक है, the angle of elevation is 30 degree. तो यानी कि यहाँ से जब मैं इसके टॉप को देख रहा हूँ तो 30 डिग्री का एंगल बनता है। Find the height of the tower. तो अब हमें इस टावर की ये जो हाइट है इसको फाइंड आउट करना है, यानी कि ए बी फाइंड आउट करना है। अच्छा, तो बड़ा सिंपल सा है, देखो फिर से वही बात, हमेशा ये बात याद रखना, आप अगर इसको ऐसे लिखते हो पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, तो पहले साइन फिर कॉस फिर टैन, और उससे बड़ा ही आसान हो जाता है कि आपको क्या फार्मूला लगाना है। जो एंगल आपको गिवन हो उसके सामने वाली साइड परपेंडिकुलर और उसके साथ वाली साइड बेस हो जाती है, ठीक है। तो ये बेस हो गई, ये परपेंडिकुलर और ये हो गई हाइपोटेन्यूज। अब हमें बेस गिवन है और परपेंडिकुलर निकालना है, तो बेस और परपेंडिकुलर में देखो यहाँ पे कौन सा फार्मूला होता है। तो बेस और परपेंडिकुलर में ये जो है ये है टैन, ठीक है। तो इसका मतलब मैं टैन का फार्मूला लगा के यहाँ से इसका परपेंडिकुलर जो है उसको फाइंड आउट कर सकता हूँ। तो इसको हम कर लेते हैं, ठीक है। So let A B be the tower, तो इसको मैंने टावर कंसिडर कर लिया। This implies A B जो है वो हमें फाइंड आउट करना है, ठीक है। ऑल्सो अब हमें ये गिवन है कि A C is 30 metres, okay, and angle C हमें कितना गिवन है 30 डिग्री। तो ये सारी चीज़ें हमें गिवन है। अब ये टावर जो है ये इस पर 90 डिग्री के एंगल पे होगा, ठीक है। अगर आपको कुछ नहीं बोला गया तो आप हमेशा कोई भी बिल्डिंग हो, ट्री हो, टावर हो, हम हमेशा उसको ग्राउंड के ऊपर बिल्कुल वर्टिकल यानी कि 90 डिग्री के एंगल पे ही कंसिडर करते हैं। तो ये राइट एंगल ट्रायंगल बन गई, ठीक है। So in right angled triangle A B C, इसमें अब मुझे tan c निकालना है। अब इसमें अगर मैं tan c का फार्मूला लगाता हूँ तो tan c हो गया perpendicular over base, perpendicular over base which is equal to A B over A C which is equal to A B मुझे फाइंड आउट करना है और ए सी मुझे गिवन है थर्टी मीटर्स, ठीक है। तो यहाँ से मैं ए बी निकाल लेता हूँ, तो ए बी मेरा हो गया थर्टी, इधर जाके टेन सी से मल्टीप्लाई हो जाएगा, thirty into tan C, C पे कितने का एंगल है थर्टी डिग्री, तो टेन थर्टी डिग्री हो गया which is equal to thirty into tan thirty degree की वैल्यू कितनी होती है वन बाय स्क्वायर रूट थ्री। तो ये टेबल मैं फिर से दे रहा हूँ यहाँ पे tutorial में, आप देख लेना कि इसकी वैल्यू इतनी आप कैसे निकाल सकते हो। तो यहाँ से ए बी जो है वो हो गया thirty by square root three इतने मीटर्स। अगर आप चाहो तो आंसर यहाँ छोड़ सकते हो, अगर आपको नीचे से स्क्वायर रूट थ्री हटाना हो तो आप इसको स्क्वायर रूट थ्री से ही मल्टीप्लाई कर दो और स्क्वायर रूट थ्री से ही डिवाइड कर दो, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो ये हो जाएगा thirty square root three divided by three, तो थ्री थर्टी ये कटेगा तो जाएगा ten into square root three इतने metres is the answer. So that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.